Design Thinking एक प्रोसेस है जिसको follow करते हुए हम किसी भी प्रॉब्लम का इनोवेटिव, creative नया सोल्यूशन जो है ढूंढ सकते हैं। इस वीडियो में हम समझेंगे कि आप जैसे यंग इनोवेटर्स या young makers design thinking process को कैसे यूज़ कर सकते हैं to become fearless explorers. So सवाल उठता है, what is design thinking? Design thinking एक process है जिसको step-by-step follow करते हुए हम किसी भी प्रॉब्लम के इनोवेटिव सोल्यूशन ढूंढ सकते हैं। अदरवाइज़ हमें लगता है कि कुछ लोग जो होते हैं वो जन्म से ही creative होते हैं, यानी क्रिएटिविटी जो है वो एक जेनेटिक ट्रेट है जो कुछ लोगों में होती है और कुछ में नहीं होती है। पर Design Thinking कहती है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, हम सब लोग creative solutions फाइंड करने की कैपेबिलिटी रखते हैं, केवल हमारे को process समझ में आनी चाहिए कि कैसे हम किसी भी प्रॉब्लम का कोई इनोवेटिव सोल्यूशन ढूंढ सकते हैं। फिर अगला सवाल है कि Design Thinking हमें क्यों सीखनी चाहिए? तो इसके कई कारण हैं। पहला कारण है कि Design Thinking की process जो है वो हमें एम्पैथी बिल्ड करती है। एम्पैथी का मतलब है कि हम दुनिया को किसी और के दृष्टिकोण से देख सकते हैं, ये समझ सकते हैं कि उनकी क्या प्रॉब्लम है, उनके क्या चैलेंजेस हैं, और ये जो एबिलिटी है दुनिया को किसी और के पर्सपेक्टिव से समझने की, इसको एम्पैथी कहते हैं। Design Thinking की process को बार-बार यूज़ कर कर हम हमारी क्रिएटिविटी जो है वो भी डेवलप होती है, क्योंकि ये process का मेन जो मुद्दा है वो यही है कि कैसे हम किसी प्रॉब्लम के इनोवेटिव creative solutions ढूंढें। आज के दिन जितनी समस्याएँ हैं वो यूजुअली इतनी कॉम्प्लेक्स, इतनी पेचीदा होती हैं कि कोई एक व्यक्ति उनको नहीं सॉल्व कर सकता है। तो यूजुअली हमारे को टीम्स में काम करना पड़ता है जहाँ पर कि हर टीम मेंबर की अलग-अलग कैपेबिलिटीज़ होती हैं। तो Design Thinking की process follow करके जब हम किसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस ढूंढते हैं तो ऐसा करने से हमारी कोलैबोरेशन स्किल्स जो हैं, कोलैबोरेटिव स्किल्स भी डेवलप होती हैं। और आज की दुनिया में ability to collaborate with multiple people एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ स्किल हो गई है। Design Thinking हमारी रिस्क टेकिंग एपेटाइट को भी बढ़ाता है, क्योंकि जब हम छोटी प्रॉब्लम से शुरू करते हुए उनके नए सॉल्यूशंस ढूंढ पाते हैं तो हमारे में एक आत्मविश्वास आता है कि हम किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और ये जो कॉन्फिडेंस है ये हमारी रिस्क एपेटाइट को थोड़ा बढ़ाता है। अदरवाइज़ हम कई बार बहुत सेफ प्ले करते हैं।
Design Thinking की जो प्रोसेस है वो फियर ऑफ फेलियर से डील करने में भी काम आती है, क्योंकि आप सोच के देखो, अधिकतर जब भी कोई नया चैलेंज होता है कि कुछ नया आपको ट्राई करने का मौका मिलता है, अपॉर्चुनिटी मिलती है, तो एक फियर ऑफ फेलियर पीछे रहता है दिमाग में कि अगर ट्राई किया और फेल हो गए तो दुनिया क्या कहेगी, दोस्त क्या कहेंगे, पेरेंट्स क्या कहेंगे। और हम इसीलिए अपने को we don't put ourselves out there, हम ज़्यादा बड़े चैलेंजेस को नहीं लेते हैं क्योंकि हमें इस किस्म के साइकोलॉजिकल फियर्स होते हैं। पर Design Thinking को follow करते हुए जब हम छोटे-छोटे नए प्रोडक्ट्स, नई सॉल्यूशंस ढूंढते हैं तो हमारे में अंदर ये एक आत्मविश्वास जगता है कि हम नए चैलेंज भी, चैलेंजेस भी अगर टैकल करेंगे तो उनको हम सॉल्व कर पाएंगे। जब भी हम किसी प्रॉब्लम को टैकल करते हैं तो यूजली फर्स्ट सोल्यूशन जो होता है वो सबसे ऑप्टिमल सोल्यूशन नहीं होता है, तो हमारे को परसिस्ट करना पड़ता है कि चलो इस सोल्यूशन को थोड़ा और इम्प्रूव करते हैं, थोड़ा और इम्प्रूव करते हैं। और इस तरीके से Design Thinking follow जब हम करते हैं तो जो उसमें आइटरेशन होती है, जो रेपिटेशंस होते हैं इम्प्रूवमेंट लाने के लिए, उसकी वजह से हमारे में एबिलिटी टू परसिस्ट कि किसी एक टास्क पे काफ़ी टाइम बिताना, एनर्जी डालना उस पर, इवन अगर इनिशियली उसमें हम फेलियर्स का सामना करते हैं, तो ये क्षमता हमें विकसित होती है। तो Design Thinking की process follow करने से ये सारे जो लाभ हैं हमें होते हैं। हमारी एम्पैथी बढ़ती है, हमारी क्रिएटिविटी बढ़ती है, हम कोलैबोरेशन स्किल्स सीखते हैं, रिस्क टेकिंग एपेटाइट हमारी बढ़ती है, हम फियर ऑफ फेलियर से ज़्यादा अच्छा डील कर पाते हैं और हमें परसिस्टेंस, डिटर्मिनेशन, ग्रिट, इस किस्म की जो बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेट्स हैं वो भी विकसित होती हैं। तो जो ये Design Thinking है to find innovative solutions to problem, इसका एक फ्रेमवर्क है। इस फ्रेमवर्क में सबसे पहला स्टेप है एम्पथाइज, कि हम एम्पथाइज करके किसी और की प्रॉब्लम को बेटर समझ पाएँ, फिर प्रॉब्लम समझकर हम उसको बहुत क्लियरली डिफाइन कर पाएँ, फिर उस प्रॉब्लम के कई सारे सॉल्यूशंस को हम ब्रेनस्टॉर्म कर पाएँ जिसको आइडिएशन कहते हैं, फिर उनमें से कुछ को हम एज अ प्रोटोटाइप उसका कोई सोल्यूशन ढूंढ पाएँ और उस प्रोटोटाइप को टेस्ट करके हम इम्प्रूव कर पाएँ। तो ये जो फाइव स्टेप process है, empathise, define, ideate, prototype, test, ये Design Thinking का फ्रेमवर्क है। तो इसको थोड़ा डिटेल में समझते हैं। एम्पथाइज का मतलब है, जैसा मैंने कहा, कि ability to put yourself in the shoes of the end user. तो अगर आप किसी और की कोई समस्या का समाधान ढूंढ रहे हो तो आप उनके दृष्टिकोण से देख पाओ, समझ पाओ कि उनकी प्रॉब्लम क्या है, उनका पेन पॉइंट क्या है। मे बी वो कोई करंटली प्रोडक्ट यूज़ करते हैं जो कि बहुत फ्रस्ट्रेटिंग एक्सपीरियंस है। तो जो भी है, आप उनसे बातचीत करके, उनसे सवाल पूछ के, उनको ऑब्जर्व करके आप एम्पथेटिकली समझ पाओ कि उनकी प्रॉब्लम क्या है। ये फर्स्ट स्टेप है।
उसके बाद जो भी आपकी फाइंडिंग्स हैं, आप उनमें कोई पैटर्न ढूंढ पाओ, आप समझ पाओ कि एक्चुअली यहाँ पे अंडरलाइंग प्रॉब्लम क्या है, ताकि आप जो भी प्रॉब्लम है उसको बहुत ही क्लियरली डिफाइन कर पाओ। ये स्टेप टू है। प्रॉब्लम को क्लियरली समझकर उसके बहुत सारे सोल्यूशन सोचना, इसको आइडिएशन या ब्रेनस्टॉर्मिंग कहते हैं और ये नेक्स्ट स्टेप है। इस स्टेप में आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप बहुत सारे आइडियाज़ सोचो, इवन क्रेजी बिजार आइडियाज़ सोचो, और अगर आप कोई प्रोडक्ट डिज़ाइन कर रहे हो तो आप उसको स्केच आउट भी करके देखो कि वो कैसा लगेगा प्रोडक्ट जब वो बन जाएगा। आइडिएशन के बाद नेक्स्ट स्टेप है प्रोटोटाइप का, कि आप अपने जितने भी आइडियाज़ आपने सोचे हैं उनमें से आप एक या दो को सिलेक्ट करके उनसे फिर अपना एक प्रोटोटाइप बनाओ। प्रोटोटाइप का मतलब होता है कि it it's like a working solution, इसको मिनिमल वायबल सोल्यूशन भी कहते हैं कि उसमें मिनिमम पॉसिबल चीज़ें डालकर हम एक उसका एक सॉर्ट ऑफ ढांचा बना देते हैं कि प्रोडक्ट ऐसा दिखेगा या सोल्यूशन ऐसा दिखेगा। हम ये इसलिए करते हैं ताकि हम उस प्रोटोटाइप को वापस एंड यूज़र के पास ले जा सकें और टेस्ट करके देखें कि एंड यूज़र का वाकई में जो प्रॉब्लम हमने डिफ़ाइन करी थी वो सॉल्व हुई है कि नहीं, और बेस्ड ऑन द फीडबैक हम उस प्रोडक्ट को फिर से इम्प्रूव करें। तो ये जो Design Thinking का फ्रेमवर्क है इसको हम आइटरेटिव process कहते हैं कि ये बार-बार हम दोहरा कर इसको इम्प्रूव करते हैं। Design Thinking की process फॉर अ मेकर खासकर यूज़ हो सकती है जब आप कॉम्पिटिशन्स और चैलेंजेस में पार्टिसिपेट करो। तो अटल टिंकरिंग लैब के चैलेंजेस आते हैं, अटल मैराथन, नीति आयोग के इनोवेटिव सॉल्यूशंस के चैलेंजेस आते हैं, या ग्लोबल चैलेंजेस आते हैं, जैसे इस वक्त micro:bit का एक do your bit challenge जो है वो चल रहा है, जो कि फिफ्टींथ जुलाई 2022 तक है। तो अगर आप इस चैलेंज में पार्टिसिपेट करना चाहते हो, जो मैंने एक अपने अलग वीडियो में समझाया है, तो आप Design Thinking process यूज़ कर सकते हो। As an example, let's say आप micro:bit यूज़ करते हुए एक वर्चुअल पेट बनाना चाहते हो, मे बी आप अप, अप, अपने फ्रेंड के लिए बनाना चाहते हो, तो आप Design Thinking process कैसे यूज़ करोगे? तो ये जो design a micro pet challenge है, ये मैंने micro:bit की वेबसाइट में एक, अ, कंप्यूटर साइंस का इंट्रोडक्टरी जो कोर्स है वहाँ से लिया है। तो वहाँ वो क्या कहते हैं कि आप अब मे बी अपने फ्रेंड के लिए एक इस किस्म का पेट डिज़ाइन कर रहे हो, तो आप अपने फ्रेंड से ये पूछ सकते हो कि उसको किस किस्म के पेट पसंद हैं। एनिमल पसंद है, मे बी रोबोट पसंद है, मे बी बर्ड पसंद है, may be insect, may be bug, और मे बी कोई इमेजिनरी क्रीचर उसको पसंद है।
फिर आप क्लोजली क्वेश्चन करते हुए उससे पूछ सकते हो कि इस वर्चुअल पेट में क्या फीचर्स हैं जो आपका फ्रेंड चाहता है। मे बी आपका फ्रेंड चाहता है या चाहती है कि जो पेट हो वो इंटरैक्टिव हो, और आप जानते हो कि micro:bit के सेंसर यूज़ करते हुए आप इंटरैक्टिव पेट्स बना सकते हो कि टच सेंसर यूज़ करते हुए वो मे बी म्याऊं बोले या फिर लाइट सेंसर यूज़ करते हुए उसमें कोई और बदलाव आए, क्या उसको केयर की ज़रूरत है। तो आपने इस किस्म के ऑनलाइन गेम्स खेले होंगे जहाँ पर कि अगर आप अपने वर्चुअल गार्डन को रेगुलरली पानी नहीं देते हो तो आपके जो प्लांट हैं वो विल्ट कर जाते हैं, वो मुरझा जाते हैं। तो आप इस किस्म के फीचर भी अपने वर्चुअल पेट में डाल सकते हो कि हर तीन घंटे में पानी नहीं पिलाया, विच कुड जस्ट बी कि मे बी बटन ए प्रेस करना है micro:bit में, पर हर तीन घंटे में प्रेस करना है टू मेक श्योर कि आप अपने पेट को फीड कर रहे हो। और क्या सवाल आप पूछ सकते हो? ये ये जो है, ये अभी हम फर्स्ट स्टेप पर हैं जहाँ हम हम एम्पथाइज करते हुए समझने की कोशिश कर रहे हैं कि हम अपने फ्रेंड के लिए एक बहुत अच्छा पेट कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं। तो आप उससे पूछ सकते हो कि क्या पेट जो है वो मूव करने वाला होना चाहिए। तो अगर वो मूव करने वाला होना चाहिए तो उसमें आपको मोटर, सर्वो मोटर या कुछ लगानी पड़ेंगी। या वो पेट स्टेशनरी है कि एक जगह पे बैठा रहता है, पर हो सकता है कि स्टेशनरी पेट है पर आईज़ ब्लिंक करती हैं या मे बी टेल जो है वो मूव करती है। तो इस किस्म के फीचर्स भी आपके वर्चुअल पेट में हो सकते हैं, आपको अपने फ्रेंड से पूछना पड़ेगा। क्या आपका फ्रेंड चाहता है कि जो वर्चुअल पेट है उसमें कोई सुपर पावर हो? तो अगर ऐसा नीड है तो बाद में फिर आप ब्रेनस्टॉर्म करते हो कि इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है। और अगर आपके फ्रेंड के पास ऑलरेडी कोई पेट है तो आप पूछ सकते हो कि उस पेट की क्या चीज़ें हैं जो आपके फ्रेंड को पसंद हैं या क्या चीज़ें हैं जो नापसंद हैं। तो लाइक्स और डिसलाइक्स के हिसाब से भी आप जो आप अपने फ्रेंड के लिए पेट डिज़ाइन करोगे उसके बारे में आप सोच सकते हो। तो इस किस्म से आप जो है ये नीड्स गैदरिंग स्टेज को पूरा करते हुए फिर आप इसमें से ढूंढ सकते हो क्या चीज़ें हैं जो कि वाकई में आपके फ्रेंड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। फिर आप आइडिएट कर सकते हो कि आप किस किस्म का पेट डिज़ाइन करोगे। फिर आप प्रोटोटाइप कर सकते हो, अपने फ्रेंड को प्रोटोटाइप दिखा के उसका फीडबैक ले सकते हो और इस प्रोसेस को दोहराते हुए आप एक बहुत अच्छा माइक्रो पेट अपने फ्रेंड के लिए बना सकते हो। सो एज एन एग्जाम्पल इस ऑनलाइन कोर्स में वो दिखाते हैं कि और स्टूडेंट्स ने किस किस्म के पेट्स बनाए हैं। तो जैसे ये एक पेट है, लुक्स लाइक अ डॉग, फिर एक ये पिंक पिगी का पेट है। इन सब में इंटरैक्टिव फीचर्स भी हैं कि अगर आप बटन दबाओगे तो स्माइल करेगा या फ्राउन करेगा या कोई आवाज़ करेगा एंड सो फोर्थ। और एक ये एक्वेरियम बनाया है कि जो पेट है वो फिशेज़ हैं और वो फिशेज़ में मूवमेंट भी हो रहा है। तो these are some ideas to show you कि आप कैसे एक माइक्रो पेट बनाने के लिए या micro:bit या किसी भी और इस किस्म के चैलेंज या कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए Design Thinking की process follow कर सकते हो। तो I hope आपको ये Design Thinking का वीडियो पसंद आया और आप Design Thinking की process यूज़ करते हुए कई सारे चैलेंजेस और कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट करोगे।